गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम CLASS 8TH के चतुर्भुज जो आपका चैप्टर है उससे रिलेटेड मैं आपको कुछ क्वेश्चन बताऊंगा और आपको समझना है ना, ठीक है। और ये देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, एक आकृति दे रखी है, डायग्राम दे रखा है ना। ये कितना है बेटा बोलिए?
नब्बे।
90 डिग्री दे रखा है। कितना दे रखा है?
फिफ्टी।
ये कितना दे रखा?
एक सौ दस।
110 डिग्री। और ये कितना दे रखा है?
एक्स।
ये हमें क्या करना है, ज्ञात करना है ना। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक चिन्ह लगा देते हैं, ये हमें निकालना है, ठीक है। ये एक, एक आकृति है, इसकी कितनी भुजाएं हैं? एक दो तीन चार, चार भुजाओं वाला है, ये चतुर्भुज है एक प्रकार से ना, है ना। इसकी बहुत भुजाएं हैं तो ये बहुभुज हुआ। ये इसे कैसे कोण है, अंदर के कोण है या बाहर के कोण हैं?
बाहर।
हाँ, बाहर के कोण है ना ये। हाँ, तो ये जो ये आप ये जानते हैं क्या ये, ये एक बहुभुज है, ये बहुत सारे भुजाओं वाला एक डायग्राम है। बहुभुज के बाहरी कोणों का कुल योग कितना होता है?
तीन सौ साठ।
गुड, कितना होता है?
तीन सौ साठ।
360 होता है। तो यहाँ पर लिखेंगे बहुभुज के बाह्य कोणों का योग कितना होता है?
तीन सौ साठ।
गुड, योग बराबर होता है 360 होता है, ठीक है। ये लिख दिया आपने। अब मुझे बताएंगे पहला कोण क्या है? 90 कर देंगे, 90 प्लस दूसरा कोण क्या है?
फिफ्टी।
50 लिख देंगे, देखिए लिखा ना 50, ठीक है।
हाँ।
फिर अगला कोण क्या है? 110 प्लस 110 कर देंगे, और ये प्लस, प्लस क्या आएगा? एक्स। ये वाला कोण क्या है? एक्स बराबर कितना हो जाएगा?
तीन सौ साठ।
गुड, कितना हो जाएगा? 360 हो जाएगा। 360 लिख दिया आपने, लिख दिया ना। अब देखिए इन सबको प्लस करके कितना आएगा, जोड़िए, 0 0 0 कितना आएगा? 0 आएगा। फिर 5 और 1 6, 6 और 9 6 15 है ना, और 15 में 1 हासिल है, 1 और 1 2, 250 हुआ ना, ठीक है।
हाँ।
प्लस क्या हो जाएगा? एक्स हो जाएगा, बराबर कितना आएगा?
तीन सौ साठ।
360 आ गया। अब एक्स निकालने के लिए क्या करोगे, एक्स बराबर क्या हो जाएगा? 360 तो यही रहेगा ना, और ये 250 कहाँ आ जाएगा? यहाँ आएगा, तो यहाँ भी प्लस का आना है, क्या हो जाएगा? माइनस। गुड, क्या हो जाएगा? माइनस का 250 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? अब देखिए घटाइए इसमें से 360 में से कितना घटाना है? 250 घटाना है। 0 का 0, 6 में से 5 घटाओगे तो 1, 3 में से 2 घटाओगे तो 1, तो x बराबर कितना आ गया?
एक सौ दस।
हाँ, इसका मतलब यहाँ पे कितना आएगा?
एक सौ दस आएगा। समझ में आया ना? हाँ एक्स का मान कितना आ गया? वन हंड्रेड, एक सौ दस डिग्री लिखते हैं, ठीक है? तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? एक सौ दस डिग्री आ गई, ठीक है? चलो कीजिए फिर इसको नोट कीजिए। एक समबहुभुज की भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए, है ना, जिसके प्रत्येक बाह्य कोण की माप कितनी दे रखी है?
पैंतालीस डिग्री।
फोर्टी फाइव डिग्री दे रखी है। मैंने आपको बताया था बहुभुज के बाह्य कोणों की कुल माप कितनी होती है?
तीन सौ साठ।
हाँ, ये लिखेंगे यहाँ पे बहुभुज के बाह्य कोणों की कुल माप बराबर कितना होता है?
तीन सौ साठ।
तीन सौ साठ डिग्री। अब ये कहता है कि उस समबहुभुज है या बहुभुज है जिसका प्रत्येक बाह्य कोण की एक कोण की माप कितनी है?
पैंतालीस।
पैंतालीस डिग्री है, है ना? एक कोण की माप, एक कोण की माप बराबर कितना है?
पैंतालीस।
पैंतालीस डिग्री। अब पूछ क्या रहा है? बाह्य कोण की माप तो पैंतालीस डिग्री है। अब पूछ क्या ज्ञात क्या करना है? भुजाओं की संख्या, है ना?
हाँ।
हाँ, तो लिखेंगे बहुभुज की भुजाएं, बहुभुज की, हाँ, बहुभुज की भुजाएं बराबर क्या हो जाएगा?
भुजाएँ। भुजाएँ।
बहुभुज के बाह्य कोणों की कुल माप बटे एक कोण का मान। तो बहुभुज के बाह्य कोण की कुल माप कितनी है?
तीन सौ साठ डिग्री।
तीन सौ साठ बटे प्रत्येक कोण की या एक कोण की माप कितनी है?
पैंतालीस।
पैंतालीस। भाग कर देंगे ना इससे। हाँ, अब किससे कट होगा ये देखिए, पाँच से करो पाँच नमा पैंतालीस, नौ बार कट गया। इसको काटोगे तो पाँच सत्तर पैंतीस, पाँच दूना दस, नौ बहत्तर बटे नौ आ गया।
दस।
नौ से इसको भाग करोगे तो नौ अठा बहत्तर, कितना आ गया?
बहत्तर।
एट। तो बहुभुज की भुजाएं कितनी होगी? आठ भुजाएं होगी। कितनी होगी? आठ भुजाएं। समझ में आया ना आपको?
हाँ।
हाँ। देखिए मैंने अभी तक आपको एग्जाम्पल करवाया था ना इससे पहले। अब हम आपकी जो प्रश्नावली है, प्रश्नावली नंबर है थ्री पॉइंट टू, उसका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट मैं करवा रहा हूँ, ठीक है। फिगर नंबर, ये फिगर नंबर ए है उसका, ठीक है। ये इस फिगर में क्या करना है, ये कहता है कि निम्न आकृति में, इस आकृति में x का मान ज्ञात कीजिए, x की वैल्यू हमें निकालनी है, ठीक है। ये x का मान निकालना है। आपको ये पता है ये त्रिभुज का, ये एक अंदर से त्रिभुज बना हुआ ना, ये त्रिभुज का कैसा कोण है? बाहर की तरफ का कोण है ना, ये भी बाहर का कोण है, ये भी त्रिभुज का बाहर का कोण है, ये भी इसके बाहर का कोण है। त्रिभुज के बाह्य कोणों का योग कितना होता है?
तीन सौ साठ होता है। कितना होता है?
तीन सौ साठ।
तीन सौ साठ होता है। अगर मैं बात करूं त्रिभुज के अंदर के कोणों का मान कितना होता है?
एक सौ अस्सी।
एक सौ अस्सी होता है। त्रिभुज के अंदर के कोणों का अंत माने अंदर के कोणों का मान कितना होता है?
एक सौ अस्सी।
एक सौ अस्सी। किसी त्रिभुज के बाह्य कोण का मान कितना होता है? तीन सौ साठ होता है।
तीन सौ साठ।
कितना होता है?
तीन सौ साठ ही।
तीन सौ साठ होता है। अब ये बाहर, ये एक्स कहाँ बाहर की तरफ है ना, तो हम लिखेंगे त्रिभुज के बाह्य कोणों का
बाएं कोणों का
योग कितना होता है?
तीन सौ साठ।
तीन सौ साठ आ रहा है ना, होता है, इतना होता है।
साठ।
अब अंतः कोणों की तो हम बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, क्यों? क्योंकि यहाँ एक्स कहाँ लिखा हुआ है? बाहर से लिखा हुआ है, इसलिए हम बाह्य कोणों का देखेंगे ना। तो इसका पहला बाह्य कोण क्या है? एक्स है, एक्स को प्लस कर दो। दूसरा बाह्य कोण क्या है?
एक सौ पच्चीस।
गुड, एक सौ पच्चीस। फिर तीसरा बाह्य कोण कितना है?
एक सौ पच्चीस।
शाबाश, एक सौ पच्चीस। तीनों को जोड़ने से कितना आता है? तीन सौ। ऐसे बराबर के यहाँ क्या आएगा? त्रिभुज के बाह्य कोणों का योग कितना आएगा? तीन सौ बराबर तीन सौ साठ हो जाएगा।
साठ
अब इन दोनों को प्लस करोगे तो कितना आएगा? सवा दो सौ, दो सौ पचास बराबर कितना हो जाएगा?
तीन सौ साठ।
तीन सौ साठ हो जाएगा। कितना हो जाएगा? तीन सौ साठ हो जाएगा, है ना। अब देखिए हमें क्या करना है, x plus दो सौ पचास बराबर तीन सौ साठ लिखा हुआ है ना, मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। X plus दो सौ पचास बराबर कितना लिखा हुआ मैंने? तीन सौ साठ लिखा हुआ है। हमें निकालना किसका मान है? X का ना, तो x बराबर हो जाएगा तीन सौ साठ माइनस का हो जाएगा दो सौ पचास, क्योंकि ये नंबर यहाँ से यहाँ चले जाएगा तो क्या हो जाएगा?
दो सौ पचास।
माइनस होगा। क्या होगा?
माइनस
माइनस होगा। अब इसको माइनस करेंगे तो x का मान कितना हो जाएगा? जीरो का था जीरो, छः में से पाँच घटाओगे तो एक आ जाएगा, तीन में से दो घटाओगे तो एक आएगा। इसका मतलब ये x का मान कितना आ गया? एक सौ दस।
दस।
कोण को किसमें लिखते हैं? डिग्री में। किसमें लिखते हैं?
डिग्री में।
डिग्री में, ठीक है। इस प्रकार से सॉल्व करते हैं, ठीक है। हाँ चलो नोट कीजिए। इस फिगर में देखिए निम्न आकृति में क्या निकालना है? X का मान निकालना है। X यहाँ लिखा हुआ है, ये कैसी आकृति है? ये एक बहुभुज है, इसकी बहुत सारी भुजाएं ना, जिसकी बहुत सारी भुजाएं होती है उसे बहुभुज बोलते हैं।
हाँ।
मैंने पहले बताया था आपको, बहुभुज के बाह्य कोण का माने बाहर का कोण है, ये भी बाहर का है, ये भी बाहर का है और ये भी बाहर के तो कोण तो है ना। तो किसी बहुभुज के बाह्य कोण का मान कितना होता है?
तीन सौ साठ।
तीन सौ साठ डिग्री होता है, है ना। तो आपका पहला बाह्य कोण क्या है? X plus कर दोगे।
x
दूसरा क्या है?
सत्तर डिग्री। प्लस तीसरा क्या है? आपको पता नहीं चल रहा है ना, लेकिन जब आपके पास कभी भी ऐसे एक लाइन बनी रहती है और ये वाला कोण कितने डिग्री का होता है? नाइन्टी का। इसका मतलब ये कितने डिग्री का है? नाइन्टी है, ठीक है, ये नाइन्टी हो गया। प्लस ये वाला एंगल कितने का है? साठ डिग्री का, प्लस साठ कर दोगे, है ना। और प्लस ये वाला कोण कितने का है? नब्बे डिग्री का है। क्यों? आपको पता चल रहा है ना, ये जो फिगर होता है ये नाइन्टी डिग्री का होता है ना, तो ये भी कितना है? नाइन्टी। बराबर कितना आएगा?
तीन सौ साठ।
शाबाश, तीन सौ साठ आएगा। क्यों क्यों आएगा? क्योंकि किसी भी बहुभुज के बाहर के कोणों का मान कितना होता है?
तीन सौ साठ।
हाँ। अब देखिए सबको प्लस कीजिए, कितना आएगा इनको प्लस करके मुझे बताइए कितना आएगा? X का x plus का प्लस कितना आएगा बताइए? जीरो का तो जीरो आएगा, नौ और छः पंद्रह, पंद्रह और नौ चौबीस, चौबीस और सात इकतीस, तीन सौ दस, ठीक है ना। बराबर कितना आएगा? तीन सौ साठ आएगा। देखिए तीन सौ साठ लिख दिया मैंने। अब किसका मान निकालना है हमें? एक्स का मान निकालना है। तो तो x plus तीन सौ दस बराबर तीन सौ साठ, ठीक है, दिखाई दे रहा ना आपको। अब x बराबर तीन सौ साठ माइनस क्या करेंगे? तीन सौ दस कर देंगे, तो x बराबर कितना आ जाएगा? पचास डिग्री आ जाएगा। डिग्री लगाएंगे तो इस x का मान कितना आ गया? पचास डिग्री आ गया। कितना आ गया? पचास डिग्री। ये आपका आंसर सही हो गया, ठीक है। आप बहुत बढ़िया तरीके से इसको नोट कीजिए क्वेश्चन को अपना। एक बार फिर से देखिए क्वेश्चन हमारे पास है, है ना। तो कहता है एक समबहुभुज के बाह्य कोण की माप क्या करनी है? निकालनी है, ज्ञात करनी है। लेकिन उसकी भुजाएं कितनी हैं? नौ भुजाएं हैं पहले वाले में। एक बहुभुज है उसकी भुजाएं कितनी हैं? नौ भुजाएं। तो उसके प्रत्येक बाह्य कोण का ना, बाह्य कोण की माप निकालनी, एक एक कोण कितना होगा कहता है। आप एक चीज़ जानते हैं, किसी बहुभुज के बाह्य कोण की कुल माप कितनी होती है? हाँ, कुल माप बराबर हो जाएगा, कुल माप होती है कितनी? तीन सौ साठ डिग्री, ठीक है। अब निकालना क्या है हमें? बाह्य कोण का मान निकालना ना। अब भुजाएं कितनी है उसकी? नौ भुजाएं हैं। कितनी है? भुजाएं की संख्या कितनी है? तो भुजाएं बराबर हैं उसकी नौ। भुजाएं कितनी हैं? नौ। कितनी है? नौ। हमें निकालना क्या है? प्रत्येक बाह्य कोण। तो यहाँ लिखेंगे कोण बराबर, है ना। तो कोण बराबर क्या हो जाएगा? कुल माप बट्टे क्या हो जाएगा? भुजाएं। कुल माप बट्टे क्या हो जाएगा? भुजाएं। तो तीन सौ साठ को क्या करोगे? नौ से क्या कर दोगे? भाग करोगे। नौ से भाग करोगे तो कितनी बार जाएगा?
तो प्रत्येक बाह्य कोण कितना आया? हाँ, प्रत्येक बाह्य कोण का मान कितना आ गया? प्रत्येक बाह्य कोण जो हो गया आपका वो क्या आ गया? हाँ, बराबर फोर्टी, फोर्टी डिग्री आया। कितना आया? फोर्टी डिग्री आया, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। ठीक इसी प्रकार से यहाँ क्या है, ऑप्शन नंबर सेकंड में देखिए पंद्रह भुजाएं हैं, तो बहुभुज के बाह्य कोणों का कुल मान कितना होता है? तीन सौ साठ डिग्री। किससे भाग करोगे? पंद्रह से डिवाइड कर दोगे, है ना। ये क्वेश्चन आप क्या करोगे? स्वयं बनाओगे, ठीक है, समझ में आया ना आपको? हाँ, अब इसमें देखिए कितनी भुजाएं हैं, पंद्रह भुजाएं हैं ना इसकी। और समबाहुभुज के बाह्य कोणों का मान कितना होता है? तीन सौ साठ होगा। तो तीन सौ साठ होता है बाह्य कोणों का मान, और भुजाएं कितनी हैं? पंद्रह। पंद्रह भुजाओं की संख्या से अगर हम कुल बाह्य कोणों के मान को भाग कर देंगे तो हमारे पास एक कोण का मान निकल आएगा, प्रत्येक कोण का मान निकल आएगा। तो पंद्रह दूना तीस, ठीक है, कितना बचा? छः, छः और जीरो साठ, पंद्रह चौको साठ, तो कितना आया? चौबीस डिग्री आ गया। कितना आ गया? चौबीस डिग्री आया। तो इसी प्रकार से आपको मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। जहाँ पर नहीं आएगा आपको या नहीं समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझसे दोबारा क्वेरी करेंगे, ठीक है, दोबारा क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है, और साफ राइटिंग में करेंगे, नीट एंड क्लीन वर्क करेंगे, ठीक है, बिल्कुल सही तरीके से करेंगे, ठीक है। हाँ।
तीन थ्री टी थ्री टी।